इसके साथ ही बसपा अध्यक्ष mayawati ने भी ट्वीट किया है। क्या लिखा है बताते हैं आपको। सातवें और अंतिम चरण के मतदान में भी पहले मतदान फिर जलपान के संकल्प को पूरे जोश के साथ बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने की अपील उन्होंने की, ताकि देश में रोजगार सुरक्षा देने वाली सरकार बन सके। और चलिए एक बार फिर से रुख करते हैं, हमारे गेस्ट हमारे साथ जुड़े हुए हैं लगातार, जिनसे हम चर्चा कर रहे हैं आज के इस मतदान को लेकर, और भी खबरें आपको बताएंगे। लेकिन अशोक यादव जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता। अशोक जी, कौन कौन सी सीटों पर चुनौती लग रही है आज? आज की जो तेरह सीटें हैं उन पर हम बात करेंगे। कहां कहां पर समाजवादी पार्टी को लगता है कि चुनौती भरा रहने वाला है आज का मतदान? अशोक जी, आवाज मिल रही है आपको? लेकिन उससे पहले एक बड़ी खबर आ रही है, वो अपने दर्शकों को बता देते हैं, उसके बाद मैं आपके पास आऊंगी। बड़ी खबर, मऊ से बूथ नंबर अठारह पर मतदान शुरू नहीं हो पाया है और ई वी एम खराबी की खबर यहां पर सामने आई है।
अशोक जी कहाँ है वो बैठा पूरा।
मादी दुल्हा के बूथ नंबर अठारह पर ई वी एम खराब हुई है। तो देखिए, कई जगहों से ई वी एम खराबी की खबरें सुबह सवेरे ही आना शुरू हो गई हैं और कई जगहों पर मतदान शुरू भी नहीं हो पाया है और कुछ जगहों पर देरी से शुरू हुआ। आधे घंटे तक कई जगहों पर हमने देखा कि मतदान शुरू नहीं हो पाया, वोटिंग नहीं लोग कर पाए। हालांकि बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहां पर सबसे पहले लोग पहुंचे, सुबह सवेरे ही लंबी कतारों में लगे हुए, लंबी लंबी लाइनों में लगे हुए नजर आए और उन्होंने अपने अपना वोट कास्ट किया। बात योगी आदित्यनाथ की करें, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उन्होंने भी वोट कास्ट किया, उनकी तरफ से भी अपने मत का इस्तेमाल कर दिया गया है। तो ऐसे तमाम वो लोग हैं जो प्रायोरिटी मानते हैं वोटिंग को, जो प्राथमिकता अपनी मानते हैं कि वोट डालने के लिए सबसे पहले जाना है। लेकिन इस बीच ई वी एम खराबी की खबरें लगातार हम आपको बता रहे हैं, जहां जहां से जो जो भी अपडेट है लगातार News eighteen हर अपडेट आप तक पहुंचा रहा है। तो आज के मतदान की हर तस्वीर सबसे पहले आपके पास News eighteen लेकर आ रहा है। इसी बीच मादी दुल्हा के बूथ नंबर अठारह पर ई वी एम खराबी की खबर सामने आई, जो कि हम आपको बता रहे हैं। और चलिए एक और खबर सोनभद्र से, यहां पर भी वोटिंग शुरू नहीं हो पाई। बूथ नंबर तीन सौ तैंतालीस पर वोटिंग शुरू नहीं हो पाई। दुद्धी के बूथ नंबर तीन सौ तैंतालीस पर ई वी एम खराब हुई है। ये भी एक बड़ी जानकारी जो इस वक्त मिल रही है। तो ऐसी कई जगहों की खबरें हमने आपको बताई जहां पर अभी तक वोटिंग शुरू नहीं हो पाई, ई वी एम खराबी की खबरें सामने आई।
ghazipur से बीजेपी के उम्मीदवार पारसनाथ राय ने कहा है कि पिछले पांच साल में ghazipur के लोग ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं, इसलिए विकास के लिए लोग बढ़ चढ़कर वोट करें।
विकास की एक रेखा खींच दी गई थी और मुझे पूरी उम्मीद है कि इधर के दिनों में जो विकास का काम जिले में ठप सा हो गया और आप सबसे लोगों से पूरी मेरी उम्मीद है कि वह विकास आपको बार बार याद आएगा और विकास के पक्ष में आप अपना मतदान करेंगे। यही आप सबसे बार बार निवेदन है और प्रार्थना है।
सर, क्या किस मुद्दे को और कौन कौन से मुद्दे लेके आप ghazipur की जनता के बीच गए थे और आज आपको कैसा लग रहा है, क्योंकि अब आपने भी वोट अपना कास्ट कर दिया, कैसा देख कैसे देख रहे हैं आप सर?
देखिए, मैंने तो हमेशा ये बात कही कि चौदह से उन्नीस तक आदरणीय सिन्हा जी इस जिले के प्रतिनिधि थे और उन्होंने जो विकास का काम शुरू किया वह अगल बगल के जिले नहीं, जहां तक मेरी जानकारी है पूरे उत्तर प्रदेश में वो अकेले ऐसे सांसद रहे हैं जिन्होंने बीस हजार करोड़ रुपए की परियोजनाएं ghazipur जनपद में लाई गई। लेकिन इन पिछले पांच वर्षों में ghazipur अपने को ठगा ठगा सा महसूस किया, लगा कि कौन सी गलती हमने कर दी है। उन्हीं सारे विकास के कार्यों को जो अधूरे रह गए, जो ठप हो गए, और उनको निश्चित रूप से पूरा करने का प्रयत्न करूंगा।
चलिए ghazipur आपको लिए चलते हैं। अमित गंजू हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे अपडेट ले लेते हैं। आ, अमित, अभी भी पारसनाथ राय से भी आप बातचीत करते नजर आए, क्या कुछ माहौल देख रहे हैं इस वक्त? मतदान केंद्र की अगर बात करें तो मतदान केंद्र पर किस तरह की तस्वीर जरा दिखाइएगा।
देखिए शिवम जी, मैं आपको बताना चाहूंगा इस वक्त News eighteen टीम मोहनपुरा में, ये वही जगह है और ये नर्सिंग इंटर कॉलेज है जहां अब से कुछ देर बाद मनोज सिन्हा ये अपना वोट कास्ट करेंगे। देखिए जागरूक वोटर, देखिए क्या युवा क्या अलग अलग वर्ग के लोग हैं, अपने वोट कास्ट करने के लिए एक लंबी कतार यहां सामने देखने को मिल सकती है। इस बात का प्रमाण है कि ना धूप की चिंता ना हवा, क्योंकि पहले मतदान फिर जलपान। सर, वोट कास्ट करने के लिए आए आप?
Yes sir.
Sir, क्या यहाँ के मुख्य मुद्दे क्या हैं सर?
बेरोजगारी, बेरोजगारी, महंगाई।
सर सर आप वोट कास्ट करने आए?
नहीं।
नहीं, वोट है ही नहीं। फिर सर आप वोट कास्ट करने आए, डाल दिया वोट की नहीं?
हम्म हम्म, ना।
अच्छा, हंस रहे हो, कुछ बताना चाह रहे हो, बता दो फिर।
नहीं नहीं, वोट नहीं पड़ा ना,
कुछ नहीं, नहीं पड़ा। अच्छा ये बताओ क्या मुख्य मुद्दे हैं यहाँ के, अगर इस पूरे ghazipur की बात की जाए, यहाँ मुद्दा क्या है? मैं मुद्दा पता ही नहीं है तो वोट डालने आए हो, वोट तो डालोगे ना, चलो खत्म हो गए।
हमको पता नहीं है।
सर आप बताइए।
सर यहाँ मुख्य मुद्दा है, देखिए बेरोजगारी और महंगाई कोई मुद्दा नहीं है।
नहीं है
मुद्दा यहाँ है हमारे हिंदुत्व का, हिंदुओं का, और हम लोग उस मुद्दे पर वोटिंग करेंगे।
ना कि किसी को नुकसान हो, किसी जाति धर्म को नुकसान हो या किसी अदर को नुकसान हो, नुकसान नहीं होना चाहिए।
चलिए सर इधर आइए, आप वोट कास्ट करने आए अपना हाथ से, ये सबसे बढ़िया चीज है, हाथ में घर से लेके चले।
जी जी
सर आ, क्या यहाँ के क्या मुद्दे हैं सर?
सर देखिए, यहाँ पर मुद्दे तो कुछ नहीं, लेकिन मेरा वोट जो पड़ेगा राष्ट्र हित के लिए, जो राष्ट्र मजबूत रहे, और हमारा अच्छे से जो सुरक्षित हाथों में देश रहे और विकसित नहीं विकास विकसित भारत के लिए मैं मेरा वोट पड़ेगा।
वेरी गुड, विकसित भारत, देखिए कितनी अच्छी बात इन्होंने की कि हम विकसित भारत के लिए वोट कास्ट करेंगे, वोट हमारा अधिकार है। अच्छा सब आप लोग वोट कास्ट करने जा रहे हैं तो जाइए पहले वोट कास्ट करके आइए प्लीज। सर आप लोग जाइए पहले अपना पहले मतदान फिर और कोई बात। देखिए निश्चित तौर पर यहाँ के लोगों ने भी एक मन बनाया है कि पहले
ठीक है, आप बातचीत करते रहिए वोटर्स से, उनके उत्साह को जानते रहिए। बलिया से हमारे साथ राजीव भी हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, चलिए सीधा रुख करते हैं। राजीव जी, आप जरा दिखाइए वहां पर किस तरह की तस्वीर आप सुबह सवेरे मतदान केंद्र पर देख पा रहे हैं, कितना उत्साहित इस बार का वोटर है, क्योंकि हमने पहले देखा मतदान प्रतिशत काफी कम आया था नजर, लेकिन आज कितना उत्साहित बलिया के वोटर दिख रहे हैं।
अब देखिए सीनम, बलिया में इस वक्त मतदान को लेकर जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है। इस वक्त मैं बलिया के फेफना क्षेत्र में उच्च प्राथमिक विद्यालय पर खड़ा हूं, जहां पर आप देख सकते हैं कि सैकड़ों की संख्या में लोग सुबह से ही मतदान के लिए यहां पर पहुंचे हैं और लगातार कतारों में लगकर मतदान करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर बलिया की बात करें तो बलिया में उन्नीस लाख तेईस हजार छह सौ पैंतालीस वोटर है और तेरह उम्मीदवार चुनावी मैदान में है। इसमें बीजेपी ने जहाँ पर पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर के बेटे नीरज शेखर को अपना उम्मीदवार बनाया है, तो वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन ने सनातन पांडे को अपना उम्मीदवार बनाया। यहाँ पर कुछ लोग मौजूद हैं जिनसे हम बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर वो किन मुद्दों को लेकर वोट करने आए हैं। क्या दादा, किन मुद्दों को लेकर वोट कर रहे हैं?
राष्ट्रीय मुद्दे को लेकर हम वोट करने आए हैं।
हाँ।
राष्ट्र मजबूत रहेगा तो देश मजबूत रहेगा।
राष्ट्र मजबूत रहेगा, देश मजबूत रहेगा। आपको क्या लगता है कि
हम रोजगार, स्वास्थ्य व्यवस्था के मुद्दों पे हम वोट करेंगे इस पर।
हाँ। अब बलिया में कुछ विकास हुआ है?
बलिया में विकास हुआ है। इन मोदी जी के सरकार में दस सालों में बहुत सारे विकास हुए हैं, जिसमें आप रेलवे देख सकते हैं, रोड देख सकते हैं और यहाँ।
ये पूरा।